Welcome to my channel, शिखास किचन चैनल में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है कुदरत का खजाना बहुत ही अनमोल है जिसमें तरह तरह की दुरलब जड़ी बूटियां होती है जो की हमारे आसपास ही होती है दोस्तों परंतु गुणों के जानकारी के आभाओं में हम ये नहीं जानते हैं और इन पौधों को हम खपतवार समझ कर उखाड कर फेग देते हैं परंतु बहुत ही जादा चमतकारी जड़ी बूटियां है दोस्तों आज मैं आपके साथ एक ऐसे ही चमतकारी पौधे के बारे में जानकारी शेयर कर रही हूँ दोस्तों जो की हमें कई बिमारियों से बचाता है साथ ही साथ दोस्तों इसका बहुत जादा इसकी मेडिसनल प्रॉपर्टी है आयुरवेद में इस पौधे का बहुत जादा महत्व है तो आज इस पौधे के बारे में जानकारी दे रही हूँ दोस्तों ये पौधा जो है अरंड का पौधा है जो की वर्षाकाल में अपने आप ही जगह जगह उग जाता है शायद अभी वर्षा के समय आपके घर के आसपास भी यहाँ लगा होगा खुली जगह मैडानी इलाकों में सडकों के किनारे बहुत आसाणी से लग जाता है चोडे से पत्ते होते हैं बड़े से पत्ते होते हैं और इसका जो फल होता है दोस्तों थोड़ा सा इसका फल कंटक यूग तो होता है छोटे-छोटे से कांटे होते हैं छोटे-छोटे फल है आप देख सकते हैं ये फल लगा हुआ है ये देखें एक हरे रंग का फल आपको दिखा रही हूँ इस तरह से इसमें फल लगे हुए है और इसी फलों से इसी बीजों से तेल निकाला जाता है और इसे हम कहते हैं अरंड का तेल इंग्लिश में इसे कहा जाता है कैस्टर ओयल तो आज मैं आपको कैस्टर ओयल प्लांट के बारे में बहुत ही अध्भुत जानकारी दे रही हूँ जो कि आपके त्वचा से सम्मधित कई बिमारी को दूर करता है, पेट से सम्मधित कई बिमारी को दूर करता है, सांती सांत बालों के जड़ने को रोकता है, तो चलिए देखते हैं दोस्तों कैसे इसका प्रयोग करना है, यदि वीडियो अच्छा लग जाए तो वीडियो को परंडी बोलते हैं, इंग्लिश में से कैस्टर कहा जाता है, तो कैस्टर ओईल वाला जो यह जो प्लांट है दोस्तों, इस तरह के इसके फल होते हैं, शुरू में यह हरे हरे से होते हैं, नरम नरम से काटे होते हैं, जब यह फल पक जाता है दोस्तों, तो इसके बीजों से अ आपको इसका प्रेयोक बताऊंगी कि यह जो औरस्दी पौधा है, यह कितना गुणकारी है, चाहे इसका तना हो, चाहे इसकी पत्ती हो, चाहे इसका फल हो, चाहे इसकी जड़ हो, सारी बिमारियों को दूर करता है अरंडी का पौधा, तो शायद आपके घर के आस पास लगा होगा दोस्तों आप लोग इसे ध्यान से देख लीजे इसलिए तो इसकी खेटी की जाती है हमारे देश में कई छेत्रों में इसकी खेटी की जाती है केस्टर रोईल को निकालने के लिए और सांती सांत दोस्तों, अयूरुवेधिक जो कमपनियां है इसे कई दवाई बनाती हैं, विदेशों में भी इसे सप्लाइ किया जाता है, यह इतना जाता और्ष्थी कुणों से भरपूर होता है, पत्ते का रस भी निकाल लेते हैं, दोस्तों आप चाहें तो पत्ते का रस एक चमच रस पीने से पीलिया की जो बिमारी होती है दोस्तों वह बिल्कुल ठीक होती है लीवर से जुड़ी हुई समस्याओं को ठीक करता है कफ रोधी होता है अरंडी का जो रस होता है पत्ते का रस कैसे निकालना भी वीडियो में दिखा रही हूं मैं आपको प्रेगनेंस ठीक हो जाते हैं तो इसकी जो नाजुक नाजुक पत्तियां है दोस्तों कई लोग क्या करते हैं इसकी पत्तियों को कूट लेते हैं और रस निकाल लेते हैं एक चमच रस लेने से पेट से जुड़ी हुई सारी परिशानिया दूर होती है और आईवेद ग्रंथों में दोस इसके पत्तों को गरम करकर सूजन वाली जगह पर या जोडों में जहां बहुत जादा दर्द हो रहा वहां पर लगाएंगे तो आप देखेंगे जॉइंट पेंट से आराम मिलेगा किसी भी भाग में दर्द है शरीर के या सूजन है आप चाहें तो इसके पत्तों में सरसो का तेल मिलाकर उस जगह पर बाढ़ ले पूराने समय में लोग क्या करते थे दोस्तों गाओं में आज भी लोग करते हैं बच्चों को जब पेट दर्द होता न दोस्तों तो पेट दर्द में भी इसके पत्तों को हलका सा गरम करते हैं तेल लगा कर इतना गरम जितना आप लोग सहन कर सके बच्चा सहन कर सके पेट मे जाता है जिन्हें पिरेट्स में परिशानी होती है उनके लिए भी ये बहुत फाइदे मंद है कॉंस्टिपेशन को दूर करता है दोस्तों और आपके आज पास ये पौधा आसानी से मिल जाएगा आपको क्या करना है दोस्तों इसकी पत्यों को लेना है थोड़ा अच्छा प पेस्ट लगा लेंगे तो देखेंगे जो स्किन डिसीज है चर्म रोग है एक्जीमा सोराइसीज बिल्कुल ठीक हो जाएगा इतना जादा ये फाइदे मंद है दोस्तों इसी तरह से इसका तेल आता है ये देख सकते है एक आता है ब्लैक केस्टर रॉयल और एक प्लेन केस रणा रुख जाएगा यदि गंजेपन की समस्या है तो गंजापन दूर होगा कभी भी केस्टर रॉयल को डायरेक्ट नहीं लगाते हैं एक चमच केस्टर रॉयल को दो चमच नारियल के तेल में या किसी भी तेल में सरसों के तेल में मिक्स करके लगाएं डायरेक्ट ना क्योंकि बहुत जादा गाढ़ा होता है दातों में दर्द है तो एक चमच केस्टर ओई लेना है चुटकी भर मैंने यहाँ पर हल्दी डाली है चुटकी भर यहाँ पर मैंने सेंधा नमक डाला है और इससे यदि आप दातों में मंजन करेंगे तो मसूडे की सूजन में आराम मिलेगा दातों से खून आता है घाओ हो गया है वह भी भर जाएगा पाइरिया की बिमारी भी दूर करता है केस्टर ओईल तो केस्टर ओईल चुटकी भर हल्दी चुटकी भर सेधा नमक डाला है आप चाहें तो केस्टर ओइल में थोड़ा सा कपूर मिला कर भी अपने दातों की मालिश करेंगे तो जो दातों का दर्द है और पाइरिया की बिमारी जड़ से समाप्त हो जाएगी केस्टर ओइल और कपूर कॉंस्टीपेशन है तो गरम पानी लेना है इसमें 4-5 बूदे अरंडी के तेल की डालना है गरम गरम पानी में और थोड़ा गुन-गुना ही पीना है constipation बिलकुल ठीक होगा और साथ ही साथ दोसों बवासीर में जिन्हें पाइल्स की तकलीफ है वे लोग थोड़ा सा हलका गुनगुना दूद ले दूद में भी इसे ले सकते हैं तो जिन्हें पाइल्स है वे भी इस तरह से ले पानी में ले बूद मिले हलके गरम मिले चार पांच बूदे कबज दूर होगा कॉंस्टिपेशन दूर होगा और बवासीर की बिमारी बिलकुल ही ठीक होगी तो ये देखे चली अब बताती हूं है आपको जोडों में कैसे लगाना हमालीजे कहीं सूजन आ गई है पेट दुख रहा है या आपके घुटनों में बहुत ज़ादा तकलीफ है थोड़ा सा सरसो का तेल ले सकते हैं इसके पत्तों में लगाने के लिए सरसो का तेल बहुत बढ़िया दर्द निवारक होता है तिल का तेल ले सकते हैं और पत्तों में बढ़ी अच्छा पेल लगा ले और हलका सा इस पत्ते को गरम कर ले जैसे तवा होता न हमारे तवे के उपर आप इन पत्तों को रख दे थोड़ा ये सिख जाएगा हलका गुनगुना गुनगुना इस पत्ते को यदि आप अपने जोडों के दर्द पर रखेंगे पेट में रखेंगे दोस्तों तो पेट दर्द भी ठीक होगा और घुटनों के दर्द हड्डियों के दर्द से आपको आराम मिलेगा तो दोस्तों बहुत ही रामबान औरजदी है इसका बहुत ज़ादा प्रयोग किया जाता है मुटापे को कंट्रोल करने के लिए भी गरम पानी में कुछ भूंदें केस्टर रॉयल की दो मूर्ण डाल कर लेंगे मुटापा भी कंट्रोल करता है पेट में यदि इस पत्ते को बांधेंगे ना दोस्तों तो पेट के दर्द से आपको तुरंत ही आराम मिलेगा तो देखा ना कितना जादा फाइदे मंद है दोस्तों और जी गुडों का भंडार है तो अच्छा की कोई भी बिमारी हो चर्म रोग उसे जड़ से समाप्त करता है बहुत से लोग इसके प सब्सक्राइब जरूर करें और इसे ट्राइच करें